हर्याना के पशुपालक किस परकार से पशुपालन में अधिक से अधिक लाप राप्त करें महीं हर्याना परदेश को भारत में ही नई बलकि दुनिया में दुगद उत्पादन में नमबर वन किस परकार से लाया जाएगा इस विश्य पर लुवास विश्य उध्याले में पशुपालक गोष्टी का आयोजन किया गया जिसमें मुखे अथिती के तोर पर क्रिशी मंतरी ओपी धंकर ने शिर्कत की गोष्टी में हिसार के साथ साथ अन्य जीलों के पशुपालकों ने भी हिस्सा लिया इस दोरान किसानों ने परदेश के क्रिशी मंतरी को पशुपालन विश्य पर विस्तार से चर्चा की इस दोरान क्रिशी मंतरी ओपी धंकर ने बताया कि अगले पांस सालों में हर्याना प्रती पशुद दूद उत्पादन वा प्रती व्यक्ति दूद उत्पादन नमबर वन बनाने के लिए परदेश सरकार लगातार परियास कर रही है हर्याना सरकार चाहती है कि हर्याना प्रदेश दूद उत्पादन में दूसरे राज्यों से नहीं बल की अधिक दूद उत्पादन वाले देशों से भारत की तुनला हो इस विश्य को लेकर हिसार में पशुपालकों से मुलाकात की गई और उनसे पशुपालक को लेकर सुईजाव दिये गई क्रिशी मंतरी ओपी धनकर ने बताया कि पशुपाल को द्वारा दिये गए विचार वसुझावों को भाजपा के संकल्प पत्र में शामिल करेंगे और अगामी पांच वर्षों में कड़ा परियासकर हर्याना को दूद उतपादन में नंबर वन बनाने का काम करेंगे अगले पाँ सालों में हम हरियाना को परती पसूर दूद उत्पादन में और परती व्यक्ती दूद उत्पादन में नमबर वन बनाना चाहते हैं हम ये चाहते हैं कि हरियाना की तुलना अब भारत के राज्यों से नहीं दुनिया के जो दूद उत्पादक देश है न्यूजिलेंड है अस्टेलिया है डेनमार्क है ऐसे देशों के साथ भारत की तुलना हो और उसी के लिए आज सारे पसुपालकों के बीच बैठके उनके सुझाओ सुनने के लिए आये थे ये अगले पांच वरसों में एक एक छो टेकनोलोजी को लेकर और और भी बहुत सारे भी शहचारे को लेकर मैं कहूंगा बक्रियों को लेकर भी सुझाओ दिये भेड बक्रियों को लेकर भी अगले पांच वरसों में इस पर आगे बढ़ते हुए जो एक सपना लेकर चल रहे हैं कि हरियाना प्रतिव पसु दूद उत्पादन और प्रतिव एक्ति दूद उत्पादन में नमबर वन बने उसमें हम काम्याब होंगे हैं मुझे लगता है कि दोनों यूश्टियों काम बहुत ही पापूलर है थोड़ा आप भी घूमिये करसी विक्यान केंदरों तक जाएए किसानों तक जाएए तो आपको बहुत पापूलर मिलेंगी लोग इनकी चीजों को हमसे मांग करते रहते हैं कि उनिष्टिय से हमको यह मिलना चाहिए यह जानकारी मिलनी चाहिए यह चीजे मिलनी चाहिए